रितिक टाइगर की खतरनाक एक्षिन सीक्वेंस की डीटेल्स हैरान कर देंगी दो दिन तक सब बन रितिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की वार को लेकर एक दिल्चस्प किस्ता सामने आया है फिल्म के डाइगर सिधार्ट आनन ने एक बयान में कहा कि हमने एक बेहाध हाई स्पीर अक्षिन सीक्वेंस रितिक और टाइगर के बीच पोटो में प्लान किया था इस सीन में टाइगर रितिक का पीचा करते हैं और इसे हाई प्रोफाल सीक्वेंस के लिए करना पड़ा था जो कि आज सब किसी भी हिंदी फिल्म में शायद नहीं हुआ है वार इस साल की सबसे बड़ी अक्षिन फिल्म बताई जा रही है एक तरह फिल्म में जो हां रितिक और टाइगर का इमोशनल फाइट कनेक्शन एक साथ देखने को मिलेगा महीं फैंस के लिए सबसे दिल्चस्प अपने दो सुपरस्टार्स को एक साथ देखना भी है इसी के चलते फिल्म के अक्षिन सीन को लेकर मेकस ने किसी भी तरह का रिस्क नहीं लिया है परदे पर हर सीन को लाजवाब दिखाने की कोशिश की है ऐसा ही एक हाई स्पीड अक्षिन सीक्वेंस की जानकारी सामने आई है फिल्म के निर्देशक सिधार्ट आनन ने सम्मन में खुलासा किया उन्होंने कहा कि हमने एक बेहद हाई स्पीड आक्शन सीक्वेंस रितिक और टाइगर के बीच प्लाइन किया था इस सीन में टाइगर रितिक का पीछा करते हैं इस हाई प्रोफल सीन के लिए हमें दो दिन तक पोटो का में ब्रिज बंद करने के लिए मंजूरी लेनी पड़ी आननन ने आगे बताते हुए कहा कि स्थानी लोगों से हमें काफी हेल्प मिली हाला कि पोटोगिल के स्थानी लोग काफी हैरान थे उन्होंने कभी अपने शेहर में लोगडाउन हालात नहीं देखे हैं वे जानना चाहते थे कि ऐसी कौन सी फिल्म है जिसके लिए ब्रिज को दो दिन के लिए बंद कर दिया गया डारेक्टर सिधालत आनन ने बताया कि इंडियन सिनिमा में अभी तक ऐसा कोई आक्शन सीक्वेंस फिल्म में नहीं बना है वार के आक्शन सीक्वेंस को डिजाइन करने में एक साल से अधिक का समय लग गया है कवर है कि फिल्म को 180 करोड के बजट में बनाया जा रहा है फिल्म की सिनेमेटोग्राफी आपको चकित कर सकती है फिल्म का हर एक विज्वल स्क्रीन पर ब्लॉक्बॉस्टर देने की प्लानिंग में बनाया गया है छे देशों और दुनिया के 14 शहरों में इसकी शूटिंग की गई है एरोपलेन सीन भी फिल्म की कमाई को 4 चांद लगा सकता है ऐसे में खबर है कि सीन के लिए 10 करोड से भी आदिक की रकम लगाई गई है Spain, Georgia, Sweden और Portugal जैसी खूब सुरत जगों में फिल्म की शूटिंग की गई है जो कि फिल्म की थ्रिल और आक्शन को बढ़ाने में कामियाब है तो दोस्तों आप Tiger और Ritik की इस फाइट को देखने के लिए कितने उतसाहित है हमें बताए कॉमें सेक्शन में और हमारे चानल Bollywood Tushin को जरूर सब्सक्राइब कीजी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो फ्लीज लाइक करें, कॉमेंट करें और शेर करें फ्लीज सब्सक्राइब Bollywood Tushin and don't forget to press the bell icon ताकि Bollywood से जुड़ा फोल भी update आपसे मिसना हो जाए Stay tuned